नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में 24 फरवरी को umesh pal की हुई सनसनीखेज हत्या ने पूरे सूबे को हिला करके रख दिया। सीधे सीधे योगी सरकार को चुनौती दी गई, क्योंकि इस हत्याकांड में न सिर्फ गोलियों का बल्कि बमों का भी इस्तेमाल किया गया था। उसी हिसाब से एसटीएफ समेत यूपी पुलिस की कई टीमें बनाई गई, लेकिन आज तक पांच शूटर्स अभी भी पुलिस की गिरफ्त से दूर है, जिसमें माफिया अतीक का बेटा असद भी शामिल है, जो मौके पे दनादन गोलियां चला रहा था और तब तक umesh pal को गोली मारता रहा जब तक कि उसकी मौत नहीं हो गई। सबसे बड़ा सवाल यह है कि ये पांच शूटर्स, जिसमें कि असद, गुड्डू बमबाज जिसे गुड्डू मुस्लिम भी बोलते हैं, गुलाम, साबिर और अरमान, ये शामिल हैं। ये है कहाँ? असद के बारे में जो जानकारी मिल रही है और जो दिल्ली में तीन लोग गिरफ्तार किए गए हैं, उनसे जो जानकारी आई है वो बहुत ही चौंकाने वाली है। गाजियाबाद और नोएडा में शरण लेने के दौरान वो तीन बार दिल्ली गया असद। दिल्ली में एक बेहद करीबी मित्र के घर पर दो रात रुका। इसके अलावा कई जानकारियां हाथ लगी है जिनके आधार पर पड़ताल की जा रही है। डेढ़ महीने बाद भी असद, गुड्डू मुस्लिम, गुलाम और दो अन्य शूटर साबिर व अरमान पुलिस के हत्थे नहीं चढ़े हैं। सोर्सेज के हवाले से जो खबर आ रही है कि एसटीएफ ने जो ऑफ द रिकॉर्ड जानकारी दी है उसके मुताबिक असद के तीन मददगारों से अलग-अलग टीम ने पूछताछ की। इसमें सामने आया कि असद को शरण देने के लिए यूपी में नौ ठिकाने तय किए गए थे। इसमें लखनऊ के अलावा गाजियाबाद व नोएडा मुख्य रूप से शामिल रहा। गाजियाबाद और नोएडा में छिपे रहने के दौरान असद वहां से तीन बार दिल्ली गया था। दिल्ली में असद के कई मददगार थे। इन लोगों के बयान की सच्चाई जानने के लिए एक टीम दिल्ली पुलिस के संपर्क में है और लगातार वो अपने हिसाब से जांच पड़ताल कर रही है। आपको बता दें कि एसटीएफ को अभी हाल में जानकारी मिली थी और गिरफ्तारी हुई थी, जिसमें अतीक के बहनोई डॉक्टर अखलाक और नौकर शाहरुख को पकड़ा गया था। अखलाक के घर पर ही गुड्डू मुस्लिम ने शरण ली थी। ये वीडियो सबके सामने आ चुका है। अखलाक और उसकी पत्नी आयशा नूरी अपने घर पर पाँच मार्च को गुड्डू मुस्लिम का इंतजार कर रहे थे। ये सब सीसीटीवी फुटेज में साफ दिखा है। वहीं इस मामले में आज माफिया Atiq Ahmed की सीजीएम कोर्ट में पेशी होगी, जहां पर यूपी पुलिस की कोशिश होगी कि रिमांड पर लेकर के umesh pal हत्याकांड में पूछताछ की जाए। इस बीच में न सिर्फ Atiq Ahmed बल्कि उसकी पत्नी shaista parveen, असद पहले से है, भाई अशरफ, पे पहले एफआईआर हुई, उसके बाद अशरफ की पत्नी, अतीक की बहन जो नूरी है उसके खिलाफ और परिजनों के खिलाफ जैसे जैसे से साक्ष्य मिलते जा रहे हैं एफआईआर होती जा रही है और उनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस दबिश दे रही है। तभी बिलबिला करके mafia don Atiq Ahmed Sabarmati jail से प्रयागराज आते हुए बोला कि ये लोग मेरे पूरे परिवार को बर्बाद कर चुके हैं और अभी भी नहीं छोड़ रहे हैं। मैं तो जेल में बैठा था वहाँ पे जहाँ पे कि जैमर लगा है, मैंने किसी से बात नहीं की, मैंने umesh pal की हत्या नहीं कराई। ये तो हर आरोपी कहता है। फिर भी जांच पड़ताल का विषय है। अब देखने वाली बात यह है कि जब आज माफिया को कोर्ट में पेश किया जाता है तो कोर्ट क्या डिसीजन देता है और दूसरी तरफ ये पांचों कब गिरफ्तार होंगे। उनके मददगार तो गिरफ्तार हो जा रहे हैं, लेकिन शूटर्स अभी भी पुलिस की गिरफ्त से दूर है। इसको लेकर के जैसे ही अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.